नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। जहां एक तरफ बिहार में लगातार bpsc द्वारा यानी बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा बिहार में शिक्षकों की बम्पर बहाली की जा रही है। बड़े पैमाने पर बिहार में शिक्षक अभ्यर्थी जो है वो परीक्षा दे रहे हैं, पास हो रहे हैं और नियुक्ति पत्र भी उन्हें मिल रही है, अलग-अलग जगहों पर उनकी पोस्टिंग हो रही है। तो वहीं दूसरी तरफ जितने भी तमाम नियोजित शिक्षक हैं, उन नियोजित शिक्षकों को भी राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाए, इसके लिए उनकी Sakshamta Pariksha ली जा रही है। अगर बिहार में बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा ली जा रही शिक्षक भर्ती परीक्षा की बात करें तो तीन फेज में उस वो परीक्षा हुई, phase one, phase two, phase three. Phase one के दौरान नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के साथ थे और जिसे लेकर के लगातार आज भी तेजस्वी यादव का ये कहना है कि बिहार में अगर शिक्षकों की बम्पर बहाली निकाली गई तो हमारे वजह से। वहीं दूसरी तरफ नियोजित शिक्षक जो लगातार बिहार में प्रदर्शन कर रहे थे कि उन्हें भी राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाए, ये बवाल इतना ज्यादा गरमाया कि सड़क से लेकर के सदन तक नियोजित शिक्षक का ये जो टॉपिक है, ये जो मुद्दा है, वो सड़क पर एक तरफ नियोजित शिक्षकों ने बवाल किया तो वहीं दूसरी तरफ सदन में तमाम विधायकों ने बवाल किया कि उन्हें भी राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाए। उसके बाद बिहार में Sakshamta Pariksha भी लगातार ली जा रही है ताकि जितने भी नियोजित शिक्षक हैं उन्हें। तो अब जो बड़ी खबर और बड़ा अपडेट निकल कर सामने आया है Sakshamta Pariksha से जुड़ा हुआ, तो वो ये है कि बिहार में थर्ड फेज का स-, की Sakshamta Pariksha की प्रक्रिया भी अब शुरू कर दी गई है। इसके लिए आप ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं और आवेदन करने की क्या कुछ प्रक्रिया है, किस तरीके से आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के Sakshamta Pariksha के लिए अपना एडमिट कार्ड भी, अ, जो है वो, हालांकि अभी एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया है, अभी ऑनलाइन प्रक्रिया की शुरुआत की गई है, तो आप किस तरीके से, अ, फॉर्म भर सकते हैं और क्या कुछ अपडेट Sakshamta Pariksha फेज थ्री को निकल लेकर के सामने आया है, ये हम आपको बताते हैं। बिहार Sakshamta Pariksha फेज थ्री के लिए आवेदन प्रक्रिया जल्द ही शुरू होने जा रही है। ये परीक्षा बिहार के शिक्षकों की योग्यता को प्रमाणित करने के लिए आयोजित की जाती है। ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया 26 नवंबर 2024 से शुरू होगी और 8 दिसंबर 2024 तक चलने वाली है। अगर मुख्य तिथियों की बात करें तो इसमें सबसे पहले अधिसूचना जारी यानी नोटिफ़िकेशन जारी होने की जो तिथि है वो 25 नवंबर है। ऑनलाइन आवेदन शुरू होने की जो तिथि है वो 26 नवंबर है। आवेदन की अंतिम तिथि 8 दिसंबर रखी गई है और परीक्षा की तिथि 26 से 31 दिसंबर तक हो सकती है। परीक्षा का परिणाम जो है वो परीक्षा के बाद जारी किया जाएगा। अगर परी-, परीक्षा प्रक्रिया की बात करें तो ये परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी सीबीटी के माध्यम से होगी। परीक्षा की अवधि दो से ती-, दो घंटे तीस मिनट की होगी। कुल प्रश्न की बात करें तो 150, जिसमें विभिन्न भागों में विभाजित होंगी। परीक्षा का विभाजन कक्षा के अनुसार होगा। कक्षा 1 से 5 में के लिए भाषा 3 प्र-, प्रश्न होगी। सामान्य अध्ययन के लिए 40 प्रश्न, सामान्य विषय के लिए 80 प्रश्न जो है वो दिए जाएंगे। वहीं कक्षा 6 से 12 की बात करें तो इसके लिए आवेदन शुल्क सभी श्रेणियों के लिए ग्यारह सौ रुपए है। भुगतान ऑनलाइन माध्यम से किया जाएगा। आवेदन के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। न्यू कैंडिडेट या रजिस्टर न्यू कैंडिडेट विकल्प पर क्लिक करना होगा। रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया पूरी करने और लॉगिन आईडी एवं पासवर्ड प्राप्त करने के बाद लॉगिन करके आवेदन फॉर्म भरना होगा। आवश्यक दस्तावेज आपको अपलोड करना होगा। आवेदन शुल्क का भुगतान आप करने के बाद आप आवेदन को सबमिट कर सकते हैं। वहीं आवश्यक जो दस्तावेजों की बात करें तो उसमें सबसे पहले आपको शैक्षणिक प्रमाण पत्र की जरूरत है, जो कि मैट्रिक से स्ना, स्नातकोत्तर तक होनी चाहिए। प्रशिक्षण प्रमाण पत्र जिसमें बीएड, डीएलएड तमाम ये तमाम जो पत, प्रमाण पत्र हैं वो आपके पास होने चाहिए। आरक्षण प्रमाण पत्र भी अगर आपके पास है तो आप उसे भी कर सकते हैं। अगर आपको बात करें कट ऑफ की तो सबसे पहले सामान्य यानी जनरल लोगों के लिए 40 परसेंट कट ऑफ होगा, पिछड़ा वर्ग के लिए 36.5 परसेंट, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 34 परसेंट, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए 32 परसेंट, दिव्यांग के लिए 32 और महिलाओं के लिए 32। तो देखिए, बिहार में शिक्षकों की बहाली एक बहुत बड़ा मुद्दा है, जिसे लेकर के बिहार में लगातार खूब राजनीति भी होती है। जहां एक तरफ 2024 लोकसभा चुनाव के दौरान भी जब नीतीश कुमार राजद से महागठबंधन से अलग हुए थे, तब तेजस्वी यादव लगातार बिहार में ये कहते थे कि काम तो सब हम किए, क्रेडिट नीतीश कुमार ने ले लिया। यानी बिहार में शिक्षकों की बम्पर बहाली हमने करवाई, लेकिन क्रेडिट सब नीतीश कुमार लेके चले जाते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ अब जब 2025 में बिहार विधानसभा चुनाव होने वाला है तो नीतीश कुमार कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं कि उनके किए गए कामों को कोई और ले जाए और उसे भजा ले। इसीलिए अब बिहार में लगातार शिक्षकों की एक बार फिर से बम्पर बहालियां निकाली जा रही है। Phase one, phase two, phase three, phase three भी अब जो है वो यानी टीचर्स रिक्रूटमेंट एग्जाम फेज थ्री की भी जो परीक्षा है वो हो गई है और अब नियुक्ति पत्र भी बांट दिया गया है। वहीं अगर बात करें Sakshamta Pariksha से तो बिहार के तमाम जितने भी नियोजित शिक्षक हैं उनके उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाए, उसके लिए Sakshamta Pariksha का आयोजन किया जा रहा है। और इस ये Sakshamta Pariksha का थर्ड फेज जो है उसका उसकी प्रक्रिया 26 दिसंबर से शुरू होने वाली है। 25 दिसंबर को नोटिफ़िकेशन जारी कर दिया जाएगा और 28 दिसंबर आवेदन करने के लिए आपकी अंतिम तारीख होगी। और हालांकि अभी भी डेट का यानी एग्जाम डेट का अनाउंसमेंट अभी नहीं किया गया है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि 26 से 31 के बीच कभी भी एग्जाम लिया जा सकता है। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। आप देखते रहें news4Nation.